क्या हुआ जब गाते-गाते रोने लगे Jagjit Singh? Jagjit Singh आज हमारे बीच मौजूद नहीं है, लेकिन उनकी आवाज़ की खनक हमें सदियों तक उनका एहसास कराता रहेगा। उनकी गायकी में हर वो कशिश थी कि लोग सहजता से उन्हें घंटों सुन सकते थे। Jagjit Singh को गज़ल सम्राट कहा जाता है। साल 1990 में एक घरेलू पार्टी में Jagjit Singh परफॉर्म कर रहे थे। पार्टी खत्म होने को थी, तभी अंजू महेंद्रू की फरमाइश हुई कि Jagjit Singh जाने से पहले दर्द से मेरा दामन भर दे सुना दें। Jagjit Singh उस गज़ल को गाने के मूड में नहीं थे, लेकिन फरमाइश का बोझ लिए जाना भी नहीं चाहते थे। उन्होंने वो गज़ल गाई। कहते हैं कि वो गज़ल गा रहे थे और लगातार रो रहे थे। कार्यक्रम खत्म हुआ तो उनके इकलौते बेटे विवेक सिंह की सड़क दुर्घटना में मौत की खबर आई। बेटे की अर्थी का बोझ किसी के लिए भी दुनिया का सबसे बड़ा बोझ होता है। Jagjit Singh बेटे के अंतिम संस्कार में आए ज्यादातर लोगों के जाने के बाद बोले, उस रात ऊपर वाले ने मेरी आवाज सुन ली और मेरा दामन दर्द से भर दिया। ये Jagjit Singh के जीवन का सबसे बड़ा सदमा था। Jagjit Singh की पत्नी चित्रा सिंह तो इस सदमे को बर्दाश्त ही नहीं कर पाईं। उन्होंने गाना गाना तक छोड़ दिया। बाकी ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और पेज को फॉलो करना न भूलें।